Welcome back Rinku Mishra blog में और मैं रिंकू मिश्रा आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे हैक्स एंड टिप्स लेके आई हूँ। तो चलिए बातें न करते हुए ब्लॉग को कंटिन्यू करती हूँ और अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करती हूँ। जो पहला मेरा हैक्स है वो इस तरह से पड़े बॉटल को लेके है। तो हम क्या करेंगे, मैंने क्या किया है, मैंने इस तरह के बॉटल को क्लीन कर लिया अच्छे से और उसके बाद एक तार की मदद से हम क्या करेंगे, बॉटल के कैप को, तार को अच्छे से हमने गरम कर लेना है और इसके बाद देखिए बॉटल के कैप को मैंने होल बना लिया है और उसमें ले लिया मैंने एक पतला सा पाइप, जो कि आपको वाटर बॉटल में अगर हमारे पास पुराने बच्चों के वाटर बॉटल होते हैं तो उसमें इस तरह के पाइप हमें मिल जाते हैं जो कि थोड़े हार्ड होते हैं। और देखिए तार की मदद से मैंने इसके कैप में होल बना ली हूँ और उसके बाद मैंने क्या किया है, मैं उस पाइप को थोड़ा सा गर्म करके और उसको होल में मैंने इसको अच्छे से डाल दिया है और नीचे से गर्म होने के से ये अच्छे से उसके कैप में जाके चिपक गया है। और आप देख सकते हैं कि हमारे घर में पड़े बॉटल को मैंने कितना अच्छे से इसको एक ऑयल डिस्पेंसर बना के तैयार कर दिया, कर दी हूँ। तो अब हम क्या करिए, मैंने देखिए इस तरह से आप भी चाहें तो अपने घर में पड़े चीज़ों को बाज़ार से महंगा खरीद के लाने से अच्छा आप घर में भी चाहें तो बना के यूज़ कर सकते हैं। और देखिए इसमें कहीं से भी कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है और बिल्कुल बाज़ार की जैसा मेरा ऑयल डिस्पेंसर बन के हो गया है तैयार। तो आप भी चाहें तो इस तरह से छोटे थोड़े से अपने दिमाग को यूज़ करके और इस तरह से अच्छे से एक ऑयल डिस्पेंसर अपने घर में बना के रेडी कर सकते हैं। और चलिए आगे जो मैं दिखाने वाली हूँ वो ऑयल डिस्पेंसर को ही लेके है कि अगर हम ऑयल डिस्पेंसर में ऑयल रखते हैं, अभी इसका देखिए आप, आप सोच रहे होंगे कि ये ऊपर का कैप खुला रहेगा, तो इसके लिए भी मैंने बहुत अच्छा एक जुगाड़ आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। मैंने क्या किया है, एल्युमिनियम फाइल ले लिया है और उसको इस तरह से उसके मुंह पे लगा के मैंने टाइटली उसको लपेट लिया है। अब वो आप उसका एक कैप भी बन के अच्छे से हो गया है रेडी। और, और नेक्स्ट हमें क्या करना है, जब भी हम ऑयल डिस्पेंसर यूज़ करते हैं तो उसके साइड में हमारे चिपचिपे हो जाते हैं और कभी-कभी ऑयल भी लग जाते हैं, जो कि हम अगर काउंटर पे रखते हैं, किचन काउंटर पे, तो वहाँ भी ऑयल से चिपचिपे लगते हैं, तेल के दाग लगते हैं। तो इसके लिए भी बहुत अच्छा जुगाड़ है मैं जो शेयर कर रही हूँ। अगर हमारे ऑयल डिस्पेंसर को हम अच्छे से सेफ रखना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, हमारे पास कोई भी सॉक्स हो तो उसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे और इस तरह से हम अपने ऑयल डिस्पेंसर में लगा के रख सकते हैं। तो I hope ये हैक्स आपको अच्छा लगा होगा।
और चलिए चलती हूँ अपने नेक्स्ट हैक्स के तरफ, जो कि है सब्ज़ी कटिंग को लेके। जब भी हम सब्ज़ी को कट करते हैं तो हमारे छिलके बिखर जाते हैं और हमारा काम बढ़ जाता है, तो उसके लिए भी बहुत अच्छा जुगाड़ है। जब भी हमें सब्ज़ी को छीलना हो, किसी भी पोटैटो या कोई भी सब्ज़ी, तो इस तरह से हम एक टोकरी ले लें और टोकरी में हमें कोई पुराना सा पेपर या कागज़ के टुकड़ा बिछा के उसके बाद ही हम इस तरह से अपने सब्ज़ी को छीलें। इससे क्या होगा कि जो भी हमारे एक्स्ट्रा छिलके निकलते हैं वो हमारे उस टोकरी में कलेक्ट होते जाएंगे और जो पेपर उसमें डाला है उसमें ईज़िली अच्छे से सारे कलेक्ट हो जाएंगे। और इसके बाद हम इसको पेपर को मोड़ के और उसको हम फेंक देंगे। तो इससे क्या होगा कि न तो हमारा एक्स्ट्रा हमें टाइम लगेगा उसको क्लीन करने में, न तो हमारे काउंटर गंदे होंगे, न तो हमारे टोकरी गंदी होगी और हमारा काम बिल्कुल ईज़िली तरीके से हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से मैंने टोकरी में सारे आलू को छील ली और इसके बाद देखिए इस तरह से फोल्ड करके हम इसको डस्टबिन में डाल देंगे और हमारा बिल्कुल टोकरी भी क्लीन रहेगा, काउंट किचन काउंटर भी क्लीन रहेगा। तो इस तरह से आप चाहें तो इस तरह से कर सकते हैं। I hope ये तरीका आपके लिए यूज़फुल लगा होगा। और चलिए चलती हूँ मैं नेक्स्ट आलू को ही लेके ही हमारा नेक्स्ट टिप है कि कभी-कभी हम जब भी आलू लेके आते हैं, मौसम चेंज होने लगता है, तो हमें क्या होता है, हमें आलू मीठे लगने लगते हैं और मीठे आलू खाना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, सब्ज़ी बनाने में भी अजीब सा मीठापन आ जाता है। तो उसके लिए ख़त्म मीठापन को ख़त्म करने के लिए हम क्या करेंगे, जब भी हम आलू को हमें सब्ज़ी पक बनाना हो तो हम आलू को कट कर लेंगे और कट करने के बाद हमने क्या करना है, उसको पानी में डाल देंगे और पानी में डालने के बाद हमें लेना है थोड़ा सा नमक। देखिए मैंने कट करके पानी में डाल दिया है और इसके बाद हमें एक चम्मच नमक लेना है और उस पानी में जो कि हमने आलू को पानी में डाला हुआ है उसमें हम एक चम्मच नमक डालेंगे और इसके बाद हम कम से कम पंद्रह बीस मिनट के लिए इसको डिप करके ऐसे ही छोड़ देंगे। इससे क्या होगा, आप देखेंगे आपके आलू में मीठापन नहीं आएगा और आपकी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनेगी। तो चलिए चलती हूँ अपने नेक्स्ट टिप के तरफ, जो कि है शर्ट को लेके। जब नए शर्ट लेके आते हैं तो उसके बटन बंद करना थोड़ा सा चैलेंजिंग हो जाता है, स्पेशली कॉलर और हाथ की जो बाजू बाजू होती है वहाँ का बटन बंद करना बहुत टफ होता है, जल्दी बंद ही नहीं होता है और हमारे हाथ भी दुख जाते हैं और, और हमें पहनने में भी दिक्कत होती है और बंद करने में भी। तो उसके लिए बहुत ही अच्छा जुगाड़ है। हमें क्या करना है, हमें ले लेना है एक सेफ्टी पिन और सेफ्टी पिन को इस तरह से हमें बटन में लगा देना है, जो मैं अभी आप, आप लोगों को लगा के दिखा रही हूँ। और इसके बाद आप जिस भी उसमें जहाँ पे भी हमें बटन बंद करना होता है वहाँ पे इस तरह से सेफ्टी पिन को लगा के हम धीरे धीरे से इसको खींच देंगे। इससे क्या होगा कि हमारे हाथ दुखेंगे नहीं और ईज़िली हमारे बटन बंद हो जाएंगे। तो I hope ये हैक्स आपको अच्छा लगा होगा। और चलिए चलती हूँ अपने नेक्स्ट हैक के तरफ, जो कि है मैच बॉक्स को लेके। जब भी हम माचिस लेके आते हैं तो बहुत सारी माचिस का पैकेट हम एक साथ रख लेते हैं और जो कि नम भी होने की चांस ज़्यादा रहते हैं और उसके बत्ती और ये नमी भी ज़्यादा पकड़ लेती है। और और एक चीज़ और है कि माचिस जो होता है वो बच्चों को बहुत ही अट्रैक्ट करता है। तो घर में जब भी बच्चों के सामने कोई भी मैच बॉक्स दिख जाए, वो चाहते हैं कि ले लें, उसको इधर उधर जलाते फिरे। और गाइज़ मेरा बेटा है, वो उसको माचिस बहुत ही पसंद है तो इसके लिए ये जुगाड़ मैं करती हूँ। तो मैंने सोचा आप लोग के साथ भी शेयर कर दूँ। तो हम क्या करेंगे, हम ले लेंगे एक इस तरह से कंटेनर डिब्बा और उसमें सारे अपने जितने भी माचिस की तीलियाँ हैं उसको रख लेंगे। और उसके बाद हमें क्या करना है, जहाँ से हम माचिस को जलाते हैं, देखिए मैं कट करके दिखा रही हूँ, इस तरह से उस सारे पार्ट को हम कट कर लेंगे। और जो हमारा कंटेनर है उसके अंदर इस तरह से ढक्कन के अंदर हम सारे कट करके तीन चार जितना भी हमारे को जगह मिलता है इस तरह से हम उसके अंदर चिपका देंगे। और चिपकाने के बाद क्या होगा कि हमारी जितनी भी मैच बॉक्स है सारी तीलियाँ हमारी एक जगह इकट्ठा हो जाएंगी और हमें जब भी ज़रूरत होगी हमें ढूंढना नहीं पड़ेगा और काफ़ी दिनों के लिए हमारा काम आसान हो जाएगा। और बच्चे भी इस तरह से लेके माचिस को नहीं जाएंगे, इधर उधर यूज़ नहीं करेंगे तो हम उससे भी बच सकते हैं, क्योंकि बच्चे को बच्चों को रिस्क तो पता नहीं होता, पर माचिस बहुत ही अट्रैक्ट करता है बच्चों को। तो I hope ये जुगाड़ आपको अच्छा लगा होगा और ज़रूर अपने आपके घर में छोटे बच्चे हों तो आप कभी भी मैच बॉक्स ऐसे मतलब इस तरह से करके रखिए, क्योंकि ये ज़्यादा सेफ़ है बच्चों के लिए भी और हमारे लिए भी। और इससे हमारे मैच बॉक्स में नमी नहीं जाती है, तो हमारे ना तो माचिस की तिलियाँ नम होती है, ना तो हमारे माचिस में नम होते हैं और काफ़ी दिनों तक हमारे माचिस अच्छे से चल जाती है और हमें बार बार इसको ख़रीदने या इधर उधर करने की या ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो I hope ये ये जो टिप्स है ये भी आप लोग को अच्छा लगा होगा। और इसी के साथ चलिए ब्लॉग को एंड करती हूँ और मिलती हूँ एक नए ब्लॉग में एक नए टिप्स के साथ। तो इसी के साथ आप अपना बहुत ध्यान रखिएगा और हाँ, अगर आपको इसमें से कोई सा भी टिप अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और चलिए इसी के साथ बाय बाय।